तो चलिए अब आपको सीधे हम ओजैन के राम घाट लिए चलते हैं जहाँ पर न्यू जेतीन का मंच सजा हुआ है चुनाव एक्सप्रेस जी हाँ हमारे इस खास का रिकम को नाम है चुनाव एक्सप्रेस शुरू हो चुका है जिम्मदारों से हम सवाल पूछेंगा और सीधे मैं जाना चाहूंगा सुधीर जी सुधीर जी ओवर टू यू नमस्कार मैं हूं सुधीर दिख्षित और आप देख रहे हैं न्यूज एटीन बद्द्रदेश चतिस गड़ चुनाव का खास शो चुनाव एस प्रेस लेकर हमारी टीम पहुंची है उत्जेन में शिप्रा के खिनारे रामगार पर जहाँ पर हम नेताओं से चर्चा करेंगे जनता के मन की बात जानेंगे और ये खास शो चुनाव एस्प्रेस लेकर इस वक्त हम मौझूद हैं हमारे साथ यहाँ पर सभी पार्टियों के जो नेता है जो प्रत्री दी है वो भी मौझूद है साथ ही हम हमारे साथ मौझूद है बाजपा के राश्ट्रिय प्रवक्ता राशपाल सिंग जी राशपाल जी स्वागत है आपका आम अदमी पार्टिय से अनिर्टा कुर्च हमारे साथ मौझूद है साथ ही होंगे वरिष्ट पत्रकार निरुक्त भारगव जी बहुत-बहुत होसा है कि आप दोबारा सरकार लेकर आएंगे बारती जनता पार्टी अपने देव दुल्लब कारिकरता हो के पूरे एक नेटवर्क के साथ में मद्दान के अंदर पर तेनात हो चुकी है हमारे दोबारा किये हुए गरीब कल्यान के कारियों के दम पर हम जनता के बीश में जा रहे हैं हमने जो किया है उसके आधार पर उनसे अशिरवाद मांग रहे हैं मद्यपदेश में किये हुए सरवांगिन विकास को लेकर हम जनता के बीश में जा रहे हैं और जनता को हमारे किये हुए काम नहीं हुए देखिए कॉंग्रेस के लोग गाउं में आते हैं, जिस सड़क पर चल के आते हैं, वो सड़क हमारे द्वारा बनाई हुए होती है, फिर भी कहते हैं कि काम नहीं हुआ है, कोई देखना चाहे तो उसे दिखेगा, पर कोई आख बंद करके देखना ही नहीं चाह रहा है, उसे क किसे दिखेगा, अगर कोई जगरा है और सोने का बहना करके पढ़ा है, तो उसको कैसे जगा है, अगर कोई सोया है तो उसको जगा सकते हैं, हाला आख पर्टिस ते भी हमारे पास प्रतिनीदी मौज़ूद है, अनिर ठाकुर जी, दावे कर रहे हैं बिजे पी, राधपाल के मामले में नंबार बढाने है, तो है, हर चीज़ में, और देखलो ंदीपरोदेश की ज़ आज, ह सब्वर्य को स्वाहले मारे जन्ता, ऑपना बोट के द्वारा, जो वोट के द्वारा जो है, वो जन्ता जवाब देगी है, हमादमी पौटी मौद़्ुर्यप्देश में एंट्री करना चाहरी है कितना बरूसा आपको लगता है अलग-अलग सीज़े हो रही है आपके पार्टी को लेकर एडी पुष्टाच कर रही है शराब गोटाले में गहर रही है क्या कहेंगे डरी हुई है जब डर के मारे क्या करेंगे एडी सीबी आई को एक हत्यार बना है तो डर के आगे जीत है हम जंता से डरते हैं जंता के लावा किसी से नहीं डरते हैं और जंता की सेवा करते हैं जंता के लिए पूरे समय हम काम करते हैं करिश के प्रतिनती मौजूद है बहुत-बहुत सवागत है आपका डर के आगे जीत है बता रहे तो क्या डरा की जीत प्रदेश बनाना एसी स्थिती करती है कि यहां महिलाओं को डर लग रहा है बलातकार के नाम से उनके शोजण के नाम से Nathanel Crime Bureau की निसान मत्पदेश नमबर वन है महिलाओं के बलातकार के लिए यहां शोजण में नमबर वन है प्रश्टा चार में नंबर वन है यहां तक की इनों ने इनको भगवान से भी डर नहीं लगा लगाता हम बात होती है अपरादों के आप बात करते हैं लेकिन बीजेपी आरोप लगाते हैं कि आप सिलेक्टिव होते हैं ही आज जादा तर विजेपी प्रदेश के बहुल्ली सरकार है और यहां पर हाली में एक मासूम के साथ जो कर्म हुआ है यहां की जिला प्रशासत जिला पुलिस और शिवराज सरकार और जन प्रतिनिदी भाजपा की उदासीन ताके कारण इन लोगों की कोई लगा मी नहीं है एक मासूम दुश्कर्म का शिकार हुई है और उसके अपरादियों का अज तक दंड दिलाने में असवल र सरकार है नेश्टरल क्राइम बीरो वही एंडल करते हैं नेश्टरल क्राइम बीरो के रिपोर्ट पोर्टल पर आप देख लिजिए कि वहां सकसे ज्यादा मत्वदेश को रेटिंग दी हुए बलातकार और जोशर में नंबर बन की एंसे आर्बे के आकड़ों का जिक्र कर है कॉंग्रेस के जो साथी हमारे वो राजपाल जी लगातार वहीं सवाल आप से करेंगे कि जहां कॉंग्रेस की सरकार है वहीं क्यों अपरावत दिखते हैं देखे निश्चित तोर पर कांग्रेस का समय हमेशा से कॉंग्रेस की नेतरी के मैं यह कहना चाहता हूँ कि मद्यपर्देश पहला राज्य है पहला राज्य है जिसने यहां पर योन उत्पिडन के अपराथ में सजा बढ़ाने का प्रावधान किया है प्रावदान हमने किया है वोटालों में नंबर वान है अब पड़ाले के बात करते हैं अब परीक्षा में हमारे यहां सीवी आई योडी के आप मिच जाती है कि अब पर्देश का अब करते हैं कि यह लोगतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है और यह खाज बात यह है कि इसमें जंता की बात को छुपाते हुए दबाते हुए राजीतिक दल अपने अपने बात कर रहे हैं वही राजीतिक दल मद्धिप्रदेश का बड़ा दुरभाग है कि यहां दो दली व्योस्था रही है और आम आदमी पार्टी यहां टोपी लागा कर ज़रूर आए हैं लोग लेकि इनको अभी बहुत मेहनद करने की जरूत है क्योंकि इन्होंने जिस पकार से शुरुवात की है जिस पकार से इनोंने शुरुवात की है इनोंने वी जो कंग्रेस और बीजेपी के जो इनको टिकेट नी मिला उनको उनने रात और रात इनोंने वापस अपने पारटी में लेले और टिकेट दे दिया। तो यह जंता में कोई बहुत अच्छा मैसेज राइनितिक पार जनता जानना चाहती है कि उनके उनसे जुड़े हो मुद्धे हैं उनसे जुड़े हो बुनियादी सवाल हैं उनके लिए यह कितने गंबीर हैं और किस पकारे से उसको काने नदीद करेंगे अगर यह कर पाएंगे तभी चुनाओं में जनता की भागे जारी आपको दिखेगी अधरवाइस आज के समय में 20 दिन गुजर चुके हैं जनता बहुत दिखाई नहीं दे रही हैं आदमी पार्टी से सवाल है आदमी पार्टी के प्रतिनी दी हमारे साथ आप से सवाल किया जा रहा है कि अभी आपको बहुत सिखने की जरूरत है मद्धर प्रदेश की और 36 ग 230 सीटों पर सरवे करने के बाद में आकलन करा आकलन के इसाब से उनने जो सीटे दिये 66 सीटों से आमाधी पार्टी मद्धर प्रदेश में बुल तागत से अपना चुनाव लड़ रही है मुद्धो की बात करेंगे कुछ लोग यहाँ पर मौजूद है हमारे साथ उज्जेन शहर की जनता मौजूद है उनसे सवाल पूछेंगे जानने के कोशिश करते हैं क्या नम है आपका स्वापनिल जी दावे कर रहे हैं आपने सुना दोनों पार्टियों तीनों पार्टियों को आपने सुना उज्जेन में आपको क्या चीज़ लगती है कि काम होना चाहिए तो और काम नहीं हुआ है पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि मैं उज्जेन से नहीं हूँ बट मैं फिछले तीन सालों से उज्जेन आ रहा हूँ और मैंने यहां दिखा है कि कोई भी डेवलप्मेंट नहीं है बाबा महाकाल के नाम पर लोगों ने बड़े बड़े मूर्तिया लगए अरे पहले सुन तो लीजिए तो लीजिए मैंने किसी पार्टी का नाम लीजिए शांत रहे शांत पहले उंको अपनी बात कहने बहुँजे उसके बात हम आपके पास भी आएंगे पहले बात सुन लेजिए उसके बात पैटे बैठीए पहले बात सुन लेजिए उसके बात बात करेगे आप बताईए क्या कहेंगा महाकार लोग देखे सम्में बेले आके के मोदी जी ने कैसा काम किया उज्जेन जो 12 साल में है कुंड लगता शिप्रा नbeltी को देखें शासन में शिप्रा ननी शूखी रेती थी इन कांगरेसी पूछों के परजाना को बद् confident करने का कान ये कांगरिस कर रहे हैं जबकि आपना रहा काम आते हैं यह लगातार हजाहरोंतार प्रतिजिन हो अगरा पुरे भारत वर्त में सबसे ज़्याजा यह उज्जेन की धर्मेदरा विकास की लोग प्रिता का किराब है। लोग बनने के बाद उज्जेन में फुटपॉल बड़ा है यह दावक किया जा रहा लेकिन कॉंग्रेस अभी इस बात से संतुष्ट नहीं है क्या कहेंगे आप इसके उपर प्रतम बताना चाहूंगा खास तौर पर बीजेपी को के महाकाल लोग कॉंग्रेस की शासन की देने महाकाल लोग कॉंग्रेस की शासन में प्रस्ताव पारित हुआ था तीन को करोड़ रुपे कंग्रेस ने शुक्रत किये थे लेकिन इन्हों ने उसके विप्रीद जाकर पाशान की मूर्तियों के जगे खोकली फार्पी की मूर्तिया लगा लेकिन बिजेपी तो यह चाह रह मेरे पास जवाब है कॉंग्रेस जो के रही है कि उनके द्वारा सेंक्शन किया हुआ प्रोजेक्ट है मैं बताना चाहता हूं कि मध्यपुदेश में भारती जंता पाटी की सरकार ने सिहस्त कराया था सिहस्त के समयपर यह विचार आया उसके बाद में 17 में DPR बनी अठारा में प्रोजेक्ट फाइनल हुआ दुरुभां यह से कांग्रेस की सरकार आ गई हमने जो प्रोजेक्ट फाइनल किया था उस प्र जनादेश को दुरुभाग के बोल रहे हैं यह उस करोड़ों जनता का अफमान है क्योंकि बाद में इन्होंने विदायकों की खरीद फौरोग करके चोरी की जर्कार करें जो दुरुभाग करें जो दुरुभाग करें विदायकों की खरीद फौरोग करके चोरी कीवी सरकार को ये वसूली का कारे काल है, ये पैसे वसूली के लिए काम कर रहे है, जनता की बलाई के लिए काम निकर रहे है हमने तो हमारा धर्म निवाया हम सबसे बड़े राजनेतिक डल के रूप में सदन में थे हमने सरकार बनाई उप चुनाओं में गए जनता ने हमको बहुमत देने का काम किया और चुनी हुई सरकार के रूप में आज काम करें सवाल पूछते हैं जनता के बीच जाते हैं सवाल पूछते हैं क्या कह रहें आप हमें इनसे पूछलो कसम मिला के शिप्रमाईजा के वहां खड़े किसने सरकार खरी और किसने नहीं करी एक बात और यह में खुद बार्शन हुरू मेरे साथी यहांपर बीज़ेबी के इनको विचारों को नहीं दिये और उसके वाह सुनो और इंके दिल से बूचो शिप्रा मैया सामने खड़ी है शिप्रा मैया इन लोगों को बख्षेगी नहीं इने शिप्रा मैया माफ नहीं करेगी पानी इसमें मेरी और यह मेरे विजाय मेरे बाश्चत जी मेरे साथ है इनसे पूछो कि क्या काम हुआ हब लोग कमिश्टर के सक्कर लगा ते हैं कुछ नहीं करा जूट पहले आप बैठ जाए सीट पर आपके पास मैं आऊंगा आप सीट पर बैठिए आपके पास आके बात क मेरे यहीं चाहिए यहीं कास्मन करके वाप बनेकं है यह क्या ध्रही निती गलप निती जोल फोलो जूट बोलो और इस्ता बोलो फीर ऐसरे को जूट तहराने के कोशिश हो रही यह यहाँ पर एक बुस्त को जूट बताने की बात हो रही है वादों के लेकर बात हो रहे हैं कि जूटे बादे हैं उज्जेर के अगर हम बात करते हैं उज्जेर के विकास का अगर मुद्दा आता है उज्जेर का कितना विकास राचपाल जी हुआ है देखे मध्यप्रदेश के उज्जेन शहर की जो इकोनामी जिस प्रकार से महाकाल लोग के बनने के बाद में बड़ी है यह विश्व में किसी भी शहर में इतनी तेजी से कोई उकोनामी नहीं बड़ी एक बात यहाँ पर चाय समोसे से लगा कर रिक्षा वाले फूल वाले छोटी दुकान वाले बड़ी दुकान वाले होटल वाले लाज वाले धरंसाला वाले सब की जिस प्रकार की उकोनामी बढ़ने का काम हुआ है वो एक शोत का विशह ये एक बात दूसरी बात आज अगर हम उज्जेन की बात करें तो चारो तरफ से जिस प्रकार से सड़कों से उज्जेन को जोडने का काम किया है जिस पकार से चारो तरब काम चल रहे है, फोर लेन सड़क, बोपाल से देवास से बदनावर वाली, फोर लेन सड़क, उज्जेन से गरोड वाली, फोर लेन सड़क, उज्जेन से बदनावर, बदनावर से रतलाम, उज्जेन संभाग को हमने सभी जीले को चार फोर लेन से ज काम हुए हमारी सरकार में हुए क्या कहेंगे आप इसमें दावे कर रहे हैं कि आपने कुछ रही किया का कॉंग्रेस की कमला सरकार के दौरान मद्विदेश में 23 लाग किसानों का कर्ज माप हुआ मा का लोग के 300 करोड देने शुद्ध का युद्ध चालू हुआ गुंडों के घरों पे बुल्डोजर चालू हुए और जो कमला जी ने एक विकास की योजना बनाई थी इन लोगों से देखी नहीं गई इन्हें लग गया राम राम पद्गमन का यहां पर काम होने लगा था म प्रदेश में कुछ जनता के सवाल और लेते हम यहां पर क्या कहेंगे आप यह दो चीज इन्होंने जो बोली है कांग्रेस के प्रवक्ता ने एक तो इनने कहा कि इनने मद्दावता का अपमान करा इनके जो वो हैं राष्ट्री प्रवक्ता सुर्जया वाला उन्होंने तो अपमान करा कि जिन्होंने भाज़पा को वोड़ दिया वो सब राक्सर पहला दूसरा यह कह रहे है हाँ यह कह रहे है कि हमने योजना बने हाँ बनाते हैं योजना किर्यानमन नहीं करते हैं इनसे किर्यानमन नहीं होता अब आप उज्जेन से बंदेगार की सड़क चोरी और इनका इनके विधायक थे सुरेन सिंग जी उनने ये कहा कि अगर योजना समीजी की मेठाक में जो लोग जाएंगे उनको मैं चान्जी का सिकार दूँ क्यूंकि और इस बार फिर कॉंगरेस की सरकार बनने जा रही है क्योंकि कांग्रेस पर लोगों को भरोसा है ये लोग इनके बीच का ये एक संत कल निर्दली के रूप में खड़ा हुआ लाखों का पेकेज लेकर निर्दली प्रित्याशी बनना शुरू किया लाखों का अपना रेवडी से की और वो पेड़ गया तो क्या है इन लोगों की नीथिया जन्बल के साथ को धन्बल से क्या किया है 20-30 साल से इनके विदाया के उज्जयन उत्तर में उज्जयन दक्षिण में दस सालों से दस काम नहीं किना सकते हैं बाच्पा के जन्ब्रित्याशी इन्होंने काम किया है भगवान महाकाल के दर्शनों पे शुल्क का पैसों का पैरा लगा कर 200 रुपे की भसमा कि अपने कमरें विशेश होटल में कि अपने सीट पर बैठी आपकी बात पूछी जाएगी आपकी बात रखी जाएगी आप बैठी है इसके पर आप क्या कहेंगे बक्तों से शुल्क लिया जा रहा है आरोप लगा रहे हैं कांग्रेस के जो साथ ये वो सत्यता है कॉंग्रेस से संबंदित विशा ही नहीं है जंता संबंदित विशा है उज्जे नों जब से महाकालोग बना है तो महाकालेशवर मंदीर में दर्शन पर पेसा है महाकालोग देखने पर पेसा नहीं है दर्शन की बात करा हूं सुबह जो भसमारती होती है प्रतिय दिन उस पर 200 रुपया हर विप्रती व्रक्ती से लिया जाता है सारे-साथ सुर्पय प्रती व्रक्ती गर्पे ग्रह में जल चड़ाने का लिया जाता है और ढ़ाई सो रुपया कि लोगों का विश्वास का प्रशन है यहां पर कुछ लोग है जो बाहर से इंसे हमने बात की थी क्या लगा आप कहां से आते हैं मैं मुंबई से हूँ और मैंने जैसे कि प्रशन शुरू गया था भाजपा वालों ने चलाना शुरू गया मैं सिर्फ यह जाना चाता कि अगर कोई गरीब आजमी है वो लंबे से आ रहा है तो अगर उसका साड़े साथ सो रुपे नहीं है तो अगर आपके द्रश्टी का दो से में भ्रहम दूर करना चाहता हूं है उटां छाब से अब तो अ बैठ्सक् device था थे द्रा भाट कर दो पहाए होठी पर शघ्रे सौन आपते आपिर और आप्रश्टी वहाँ थक्तिन आप बरने से ब्हुम आपके बाहन पूतियां कर आब यह यांब हर्या overall दोत्यायच्वाब दैने के लिए 3 उज्जन नगर का कोई भी नागरिक अपना अधार कार्ड बताए उसको तुरंट दर्सन निशुल करने की व्यूस्ता महाकाल में है अगर किसी को तुरिट दर्सन करना है तो उसके उपर 200 रुपे का सुल्क है वो सिक्र दर्सन पे है बाकी दर्सनार की वोपे नहीं है यह भं फिलाया जा रहा है यह जूड बोला जा रहा है जूड बोलकर महाकाल मंदिर की गरीमा को ठैस पोचाने का पाप मापाप कांग्रेस कर रही है मैं के रहा हूं उच्जन नगर के लोगों को आधार कार्ड शिर्प बताना होता है निशुल को तुरिट दर्सन विशेस द सब्सक्राइब यहां पर शद्दालू आते हैं और बड़ा एक कटू और कड़वान हुओ यहां से लेकर जाते हैं कि भगवान महाकाल के आस्था के लिए वो आये थे और अपने आपको ठागा सा महसूस करके जाते हैं और पूरी दुनिया में यह सर्वसिद्ध बात है कई कई महाकाल थाने में प्रक्रंड बात पासे जोड़े विए इसके सरवाधिक दर्सनार्थियों को आने वाला मंदिर महाकाल मंदिर दर्जुआ है इस वर्स में अगर अगर वेवस्ता होती तो लोग क्यो आते हैं लोग इसलिए आ रहे हैं कि हमने सुचारू वेवस्ता देन अब बताइए कि विए पी कल्चर के बात हो रही है राजपाल जी आरोप लग रहा है तो विए पी के लिए गेट खोल दिये जाते हैं अगर किसी वेक्ति के बात समय का वाव वेवेवे तो शिक्र दर्सन की एक व्यस्ता मंदिर पसासन दे रखिए श्ञान में देखा है कि इनके रसमी मंदिरों में शीक्र दर्सन के लिए एक छोटे से सूल्प की वेवस्ता होती है वही है को नहीं होने चाहिए बगतों के लिए कुछ होना ने चाहिए लेकिन बीजेपी एक रही है रुष राजपाल जी कह रहा है कि यह व्यवस्ता सभी बड़े मंदुरों में देखिए बीजेपी सरकार की चला चली की बेला है अगले महीने कॉंग्रेस की सरकार का मत्पदेश में घठन होने वाला है तो चुनाओ को करने की निरुक भार्गोजी से पूचेंगे बार्गोजी आरोप लग रहा है सब चीजों को लेकर यह कहते है कि हमने यह काम किया यह क भक्तों का सवाल उठता है अभी अभी आपने कहा था कि भक्तों को को कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए लेकिन ऐसी व्यवस्ता कमोबेश सभी मंदिरों में है तो जहां पर लोकल जन्ता को को समस्या नहीं आ रहे तो फिर क्या प्राब्लम है माकालिश वर मंदीर एक मांत र लेकिन आम आदमी को भगवान से दूर किया गया है मैं जनता की बात कर रहा हूं आप महाकाल लोग आपने मनाया है वहां पर प्रवेश निशुल्क है लेकिन महाकाल दर्शन के लिए आपको पेसा दिना पड़ता टेक्स है वो उसको तुरंद वापस लिया जाना चाहिए मुद्ध बहुत सारे हैं जरूरी नहीं कि लोकल मुद्ध लोकल मुद्ध अपना होता है लेकिन प्रदेश का जो चुनाओ हो रहा है उसमें मुद्ध राम का भी आ रहा है मुद्ध वहाँ पर गबर का भी आता है मुद्ध वहाँ पर जैविरू का भी आता है क्या लगता ह आपको इन मुद्दों से कोई फरक आप पढ़ा पाएंगे जन्ता को अब लुबा सकते हैं निश्चित तोर पर यह चुनाओं में जन्ता दो दोलो को देख रही है एक तरफ वो लोगे जो महाकाल लोग बनाकर जन्ता को लोकारफिट करते हैं दूसी तरफ वो लोगे जो सनातन को डेंगू मलेरिया और करोना वाइरस बोलते हुए समात्त करने की बात कर रहे हैं जन्ता को तेह करना है जन्ता को तेह करना है जन्ता तेह करेगी कि एक तरफ यह चट में वेसधारी चुनावी हिंदू है एक तरब ये पर्मानेंट सनातनी है उज्जेन जैसी जगह में जहां पर विदान सभा की साथ सीट पूरे जिले में आती है साथ सीटों का समिकरन है साथ सीटों के गणित के हम बात कर रहे है यहां लोग मौझूद है दावे कर रहे है क्या कहेंगे आप साथ सीटे उज्जेन में है चार सीटे कॉंग्रेस के पास है विकास को फिर भी क्यों नहीं हुआ यह तो कह रहे है कि काम कुछ नहीं हुआ बढ़ बताओ इन लोगों से मेरों को तो राजफाल जी ते बड़े प्रवक्ता है हमेरों इन पर हती हा रहे पंदरास साथ से राजिये कर रहे है सद्धा में यह बैट रहे है कि नहीं मारे नहीं लगे डबल हिंजन की बास है शूट बोलने हैं पूले अनके इनके बाद शूट बोलने के आरौप है जन्ता कॉंग्रेस के लोग जो है वो जुट बोरने के अलोप लगा ले है और बीजेपी कह रहे हो बीजेपी के प्रवक्तारे के विकास के हमने इतने काम किये हैं कि इनकी आखे बंद हैं इसलिए ये विकास नहीं देख पा रहे हैं क्या कहींगा महाकाल के अलावा उजेन नगर की पैचान सिहस्ट से है सिहस्ट की बहुमूल जमीन जो बहुमूल हो चुकी उसे इन्होंने आवासी करके सिहस्ट से हटाने का काम इनके दख्शिट ये भी गलत जानकरी ने किया तास्तो रुबे का पेचा गया, 900 रुबे का नाश्ता खाया, इस कदर ये फ्रष्ट सरकार है, और इसके अलावा इन लोगों नहीं विचार, आपके भी इनको भी मौका दीजिएगा, जरूर क्योंकि इनके पास शायदी कुछ कहने को मैं भारती चंता पॉड़ी से हूँ, ये इसे जिनका जो गड्य बंदन मना है, वे सנातन धर्म को खतम करने की बात करते हैं, इन्हों ने, कांग्रेस ने आज तब उसका खंड़न मी नहीं नहीं क्या, क्या हुआ हुआ कुज का ये मद्य परदेश में जीत कर जीत कर हूआन ध बताईए क्या जवाब है आपके पास सबसे पहले इस देश में हिंदू-मुस्लीम जात पात उच्छ नीच की राजनिती शुरू करने का ग्रहिंटकार किसी ने किया भारती जन्ता पाटे ने किया बताईए कि सनातन को लेके कमेंट किया जाता है क्या सनातन को खत्म करने का प्लान किया जा रहे कोई इस पर बताईए आप लोग बैठिये आप लोगों को आने के जरूरत ने आगे आप अपनी जगह पर बैठिये अपनी जगह से सवाल करिए आपको आने के जरूरत ने यह बीच में कॉंग्रेस की नीटिया सर्भतर्व समभाव की नीटिया है और और कॉंग्रेस रम भी मानती है हमारे भावी मुख्यमंत्री कमलाथ हनुवान के कितने बड़े भक्त प्रदेश की जंता अच्चे से जानती है और ये ये चेदम वेज़ के इनके प्रत्या चीज़े पे आपके मात्यम से सवाल पूछता हूँ शांत हो जाएए आप लोग एकदम शांती रखिये ताकि हर आदमी को अपनी बात रखने का मौका मिलना चाहिए आप अगर ऐसे शोर करेंगे तो न तो उड़की बात आप सुन पाएंगे न उस पर आप सवाल कर पाएंगे आपको सवाल उनके सुनिये जो सवाल आपने किया है जो सवाल आपने किया पहले उसका जवाब आप सुने जाएए हुए सबूजी वीजेपी यहां कारेकरता हुए और प्रवक्ता साथी से पूश्टा चाता और शिवराज सरकार से भी सनातन धर्म के महाप्रतिक सिहस्त मेले की जमीन को यहां आवाजी कराने का काम किया है कि नहीं किया है और उस पर मुख्यमंत्री ने शर्मसार होकर अरोप लगा है तो जवाब ले लिए और जवाब यहां है कि किसी भी प्रकार की सिहस्त की कोई सी भी जमीन को आवासी तो मुख्यमंत्री ने शिवराज से प्रस्ता हो गया था हमने ना मंजूर किया कांग्रेस 2013 में हमने कांग्रेस को मुझें से जीरो करने का काम किया था यह बहरूपी आए आकर किसानों को छलने का काम किया कर्ज माफी की बात की हमारे बोले वाले किसानों को किसानों को हगने का काम किया कर्ज माफी कर्ज माफी पर कर दिया जूट से जूट के हादार पर बनी हुई सरकार इसलिए जीर गई क्योंकि इन्होंने सरकार में आने के बाद में कर्ज माफी नहीं की किसानों की कर्दमापी का मुद्धा लगातार मुद्धा बन रहा है लेकिन किसानों का असली हितकारी कौन है क्या किसान के मुद्धा पर आप अपने दावे करें किसान के सम्मान को बढ़ाने का काम किसी ने किया तो हमने किया किसान के समर्तन मुल्य को बढ़ाने का काम किया तो हमने किया खिसान के समर्थन मुल्य पर, किसान से उपर खरेज़ने का काम किया तो हमने किया, आज मोधी जी और मुक्षमंतरी शुरा सिन्ग चोहान जी, परफिशे किसान परिवार को, 12,000 रुपे प्रती वर्ष किसान सम्मान निजी देने का काम कर रहे हैं, मुक्ष मंत्री और प्राण मंत्री मिलकर भीमा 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 देने का काम हम कर रहे हम जो है किसान को 20 अपर केडिक कार्ड के माध्यम से तिन लाग तक का करजा देने का काम कर रहे है किसानों का सम्मान and हमने वर्ण ने काम किया है निरुक जी क्या लगता किसानों के लिए कितना काम हुआ है और लगता आपको चुनाओं पे किसान का मुद्द असर दालेगा। परियाबत मातरा में फर्टिलाइजर है आज परियाबत मातरा में बिजली मिल रही है देखिया जब बरसाथ के बाद में ठीक बरसाथ के बाद में जब बिजली शुरू होती है तो कुछ इस्टालों पर कुछ परिशानी होती है उसको तत्काल दूर करने का काम हमारी सरकार न बिजली गाओं के फिडर पे मिल रही है निश्रीत तोर पर निश्रीत तोर पर नर्मदा जी के पानी के मार्जन से भी हमने सीचही का रगभा मध्यप्रदेश का बढ़ाया है मध्यप्रदेश में जब 2003 में बारती जन्ता पार्टी की सरकार बनी थी तो छे लाग हेक्टेर मे सीचही लेकर पोचने का काम हुआ है 43 लाग हेक्टर में सीचही चल रही है और बाकी के 20 लाग हेक्टर में हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं इस प्रकार से मध्यप्रदेश को सीचही में हमने दस गुना ज्यादा बनाने का काम हमने किया है हमारी सरकार में किसानों को मुद् तैसी व्यक्राइब करती। है जानती सोर्कार हो को की सरकार यह पेशों से खरीडू ही सरकार बनाई वी है बोर्ड़कों का मुद्ब खोल से और हो रहा है कुछ लोग यहां पर है नेता के सिसमें नेताजी भी यह लेकिन कहरें किसान हूं क्या फाइदा हुआ आपको किसान है या नेता ये बताइए। इतना पेसा मिलता किसानों को。 एक किसान और खड़े हैं जो कौंगरेस की पर बात करते हैं क्या कहेंगे आप क्या करते हैं आप किसानी?. मैं जानकारी चाहता हूँ, मैं जानकारी चाहता हूँ कि माननीय प्रधान मंतरी ने जब किसानों का अंदोलन दिल्ली में चल रहा था, उस समय उन्होंने कहा था कि MSP को लागू करने के लिए उन्होंने कमेटी बनाई थी, उस कमेटी का फैसला आज तक आया? राजपाल जी क्या चवाब रहेंगे? किसानों का चवाब रहेंगे? अब हुआ रहे है, जब हमने सीचैए का संसादन उप्वभ्रब कराने का काम किया है, आज मैं अभी महितपूर से आ रहा हूँ, महितपूर में शिपराजी के उपर खैस को पानी, हर गर को पानी, ये देने के संकलप के साथ हम काम कर रहे है सवाल एक फिसानों के मुद्धे पर उबरते हैं बात हम करते है मालवा की बहुत मातव पुल्ड सीथ है उज्जेन से आपके यहां से उच्छ शिक्षा मंतरी महन Jaadu आते है शिक्षा के बात करते है सांधिपनी की बात करते है आश्रम की भगवान प्रश्णों ने शिक्षा ग्रांड की थी शिक्षा के शेत्र में उच्छे शिक्षा का विशे बद्यप्रदेश सरकार में मौनियादो जी के पास है क्या काम हुआ शिक्षा को लिए अगर बात करेंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर हमने कई सारे नए कोर्सेश चालू करने का काम किया है और यहां से हमने जो काम शुरू किये वो पूरे मध्यप्रदेश के अंदर महाविद्यालों के उन्डेन की बात की है उसके साथ साथ में हमने जो है यहां पर कई सारे नए कोर्सेश चालू करने का काम किया है हिंदी में मेडिकल के पढ़ाई शुरू किया है बीजेपी ने आज साथ इस उच्जेद को भाश्पा मेडिकल कॉलेज का सपना दिखाती आ रही थी आज मी उसका कोई ठीका ना नहीं है मेडिकल कालेज का बुमी पूजन हो चुका है निर्मान का रचान हो चुका है आप सिखनी रहा तो क्या कर सकते हैं। है कि विक्रम विश्व विद्याले का मैं स्वयम छात्र हूं और जीन कोर्सों की बात कर रहा है उन कोर्सों की लिस्ट इनके पास होगी आप यहां के लोकल जो आपके पत्रकार है या उन मोहदय से सूचना प्राप्त करिए लगबग अगर सो कोर्स चालू करें तो 70% कोर्सों पर इनके पास शिक्षक नहीं है मादाव कॉलेज में कारे-कारी प्राचार है हमारे जो पूर्व विद्यायक पारस जेन वो शिक्षावंतरी रे चुके तो यहां पर क्येसे विध्याल होने हुने चाहिए यहां के छात्र का भविश्य क्या होना के और हाथ उच्छ जिक्षा मंतरी यहां के होने के बाद भी हमारे कॉलेजों की स्थधी क्या है यहां के जो गवर्मेंट कॉलेज है वहाँ इस साइब आचार यह नहीं है हमारे मादव कॉलेज में इन्होंने बीएसी स्टार्ट करा बीएसी पढ़ाने वाला चिक्षक नहीं प कई सारे परिवारों से और कई सारे चात्रों से मेरी बात हुई किसानों के बेटे यहां से बीएसी एगरिकल्चर कर रहे हैं तीन तीसरा साल यह बीएसी एगरिकल्चर का यहां पर है उसके अलावा हमने कई सारे अन्य कोर्से सुरू करने का काम किया है मेरे मित्र चोटे भ यहाँ पर जो भी सवाल हो रहा है वो अलग-अलग चुनाव को लेकर हो रहा है क्या विकास हुआ है उज्जेन की हम बात कर रहे है शिक्षा की बात हो रही थी अप्रादों की बात भी हो जाए अभी आप आरोप लगा रहे थी कि अप्राद बढ़े है क्यों ऐसा चीज़ है यह उज्जेन में हुआ है इनके रेजिस्ट्राइब पुरानिक पर और साथी चार साथी उपन लोकाइक तो ने फायर धर्ज की उन्हें हटना पड़ा यह शर्मनाग बात है शिक्षा इस्थली क्रश्ण जी की थी और महुन जी भी महुन यादा हुए यहां के उच्छी श प्रचार के लिए चात्रों को बेजने के लिए हमें उपर से दबाव है इस तरह का काम याद उच्छी शिक्षा मंतरी होते हुए यहां पर दक्षीन प्त्याशी कर रहे हैं मुकदमे दर्ज हो रहे हैं शिक्षक शर्शर्म सारे पैसे लेकर ट्रांसफर हो रहे हुनके ओए जिनके नेता जमानत पर है जो ब्रश्टाचार की एबी सीडी लिख रहे हैं वह हमको रस्टाचार का रोप लगाए यह कॉंग्रेस के लोग प्रश्टाचार से आकंड डूबे हुए इने सब प्रश्टाचारी दिखते हैं यह कमलाज जी प्रणा मुक्यमंत्री बने थे त वो उस समय पर वल्लब भवन के अंदर दलाली गाट्डा किसने बनाया था पकड़े थे एडी के छापे किनके निकर्टम लोगों पर पड़े थे ये सब सामने हैं और मेरे मित्रा भी के रहे थे युनिवर्सिटी के कुछ कर्मचारियों के ओपर एफायार हुई है तो हां मैं एपड़के ताहूं एफायर हुई है यह वही यह वही सरकार कर सकती है जिसमें माढशा राइस नेता करते हारा थे विक्रम विशुद आले महां थे तो साल कम पकड़े और रेपायर कर्सकाम को बन करने का कंद्ध याए यह आपने किया यह हमने किया है हमने प्वैयार करने काम हमने किया है और हमारी सरकार में हुआ है मैं आपको बताना चाहता हूँ कांग्रेस के एजेंडों के चुंगल से मुक्त कराने काम हमने किया करने काम हम लोगों ने किया है क्या करेंगे इन्हें अपना ग्यान वर्धन करने की भाजपा को जरौत है लोगों तिनों चारों पर प्रकरण दर्ज किया नाकि शासन ने लोगाई तक स्वतन्त रेजेंशी है और ये कॉंग्रेस के अंदोलन इन्हों पिएसडी जेसी सर्वोच डिकरी को बदराम करने का काम किया है शर्मसार कराय क्रशन ची की शिक्षा इस तली को इन्हें इसके लिए माफी भी मागना चाहिए और जंता इन्हें आने वाले चुनाओं में सबक सिखाने जा रही है दोशी कोई भी हो कितना भी बड़ा आज तक वो एक हाइगोट के इस्तगन पर उनके प्रकरण पर बच्चा हुआ है जिनके नेता देल पर है जिनके नेता जेल में है अरे किस मूझ से बात करोगे नो से चुहे खा के बिल्ली अज़कों चलिए किस्ता चार जारों प्रक्रेंदर्ज होता है तो मोदी जी करा र बतार लगातार बात बात आरहे ब्रश्ठाचार की बात कि अभी भी आम आदमें पार्टेंदर जानते हैं इडी ने मुख्यमंतर अर्विन केजरिवाल को पुष्टाच के लिए बुलाया है आरोप उन पर भी लग रहे हैं मनीश सितोधिया पर आरोप लग रहे हैं अरोप शित्त नहीं कर पाई है विजय पुष्टाच के लिए को अगे रखके एक इमानदार नेता को दराज धंकार एक तंपे अगर आज बीजय पी में आज वीजय पी में अगर कोई आता है तो आप शांत रहे हैं अपलोग शांत हो जाएं उनकी बात सुन लिजे अगर जब आप सवाल कर लिया आपने जब आपने सवाल कर लिया है तो जवाब सुनने को माद़ा रखिए ऐसा नहीं है सवाल के बाद माद़ा रखिए सुनने का आखरी के एक दो मिनिट का समय हमारे पास अभी बचा है लेकिन जिन चीजों को लेके भी बात चलती है एडी किया है कोई भी हो उनको जेल में जाना चाहिए उसमें कोई शक नहीं जनता का कहना क्लियर है अब इसको देखते हैं कि कॉंग्रेस जब सरकार में आती तो क्या करती है क्यों जब आई थी है तो कॉंग्रेस फाइल दबा के बेड़ गई थी जो इन्हें आरोप लगाए तो इस पर भी कारवाई नहीं की तो कॉंग्रेस दूद की नहीं है और मेरे बात दो कहना चाहता हूं कि शिक्षा आप जो है उजयन में है शिक्षा इसलिए अगर बहुत इसा दावा किया जाता है इसको अधरवाइज ना लें बीजेपी के या कॉंग्रेस के लोग इसा दावा किया जाता है कि मद्धिप्रदेश पहला राज जै जिसने नहीं शिक्षा नीती को सबसे पहले इंप्लिमेंट किया यह इसा दावा है आप मुझे बताया है मैं पूछा जाता हूँ यह प्रण जन्ता की ओर से क्या एक भी कॉलेज या विश्विद्याले मद्धिप्रदेश का टॉप हंड्रेड में है देश में आप दाली में जाई है आप लोग यह जवाब अगरो देने के यह जवाब पूश करने का काम हमने किया है नई शिख्षा पद्दती नई शिख्षा प्रनाली लागू करने का काम किया है और जब नई शिख्षा प्रनाली लागू हुई है अमुल्चुल सुदार हुए तो आप देखोगे इसका रिजल्ट भी एक दो साल में आएगा हम टाप उनिवर्सिट प्रश्टाचार की बात हो शिक्षा की बात हो या फिर शिप्रा नदी की सफाई की बात हो उद्जेन में इस वक्ता मौझूद है साथ विदानसबा सीटों वाला ये जिला है और यहां पर चुनाव की जो रफ्तार है वो काफी तेज है लेकिन न्यूजेटीन की चुनाव एक प्रिस की टीम उद्जेन में पहुंची है और अगले पड़ाओं पर मंसूर में कल मंसूर के संजे गांधी राश्टी उद्ध्यान संजे गांधी उद्ध्यान में एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद